आखिर क्या होगा 14 अप्रैल को जब ग्रहों के राजा सूर्यदेव rashi parivartan करेंगे? वो सूर्यदेव जिनके प्रकाश से पूरा का पूरा संसार प्रकाशित होता है, वो सूर्यदेव जो आत्मस्वरूप हमारे इस शरीर के अंदर वास करते हैं, वो सूर्यदेव जिनका तेज, जिनका माणिक्य, जिनका प्रताप इतना प्रभावशाली है कि हम क्षण भर भी सूर्यदेव की तरफ देख नहीं सकते, आंखें भस्म हो जाएंगी, नष्ट हो जाएंगी, आंखों की रोशनी समाप्त हो जाएगी। सोच के देखिए, ऐसा ग्रहों का राजा सूर्यदेव जब पूरा भचक्र यानी कि 12 राशियों से परिवर्तन करके और मेष में आता है, शुरुआत फिर से नहीं करता है और फिर 12 राशियों पर चलेगा। यानी कि इस भचक्र की जो सबसे पहली राशि है वो मेष है और इस राशि में सूर्यदेव का गोचर 14 अप्रैल को होगा। उच्च के हो जाएंगे और इनका उच्च होना अच्छा होता है, पर इनके उच्च होने से इस बार कुछ गड़बड़ियां भी रहेंगी। अब आप सोच रहे होंगे गुरुदेव डरा रहे हैं, बिल्कुल नहीं डरा रहा। डराना तो मेरा काम है ही नहीं। मेरा काम है आपको आगाह करना, मेरा काम है आपको सलाह देना, मेरा काम है ग्रहों की स्थिति से आपको अवगत कराना। तो आज की इस वीडियो के माध्यम से मैं आपको ये बताऊंगा कि सूर्यदेव ग्रहों के राजा 12 राशियों पर जब अपना प्रभाव देंगे, परिवर्तन के साथ ही सूर्य राहु का एक ग्रहण दोष बनेगा और दिनांक 22 अप्रैल से देवगुरु बृहस्पति भी मेष राशि में आ जाएंगे, तो एक गुरु राहु का चंडाल दोष भी मेष में बनेगा। और मेष में पहले से ही बुध ग्रह भी चल रहे हैं राजकुमार, यानी कि चार ग्रहों की चतुर्ग्रही योग यहाँ पर 22 अप्रैल से शुरू होगा और 14 तारीख से सूर्य बुध और राहु का योग योग बनेगा। इस योग में धन लाभ की स्थिति तो मजबूत होती है क्योंकि बुध राहु अकस्मात पैसा देने का कार्य करते हैं, परंतु यहाँ पर विशेष कुछ ऐसा समय रहेगा जिस दौरान आपको सावधानी भी बरतनी होगी। यानी कि जब सूर्य और राहु के बीच में नज़दीकियां बढ़ेंगी तो इसका दुष्प्रभाव हमारे जीवन में देखने को मिलेगा। राहु जो है बीमारी के कारक होते हैं। राहु शरीर में गुमसुम बीमारी देते हैं, अर्थात वो बीमारी जो डायग्नोज भी नहीं हो रही है, सारे टेस्ट करा लिए और फिर भी कुछ नहीं पता चल रहा। और सूर्यदेव जो हैं वो पेट, आंख, हृदय, हड्डी इसके कारक होते हैं, इससे संबंधित विकार देते हैं। मैं आपसे कहना चाहता हूं कि ये जो 12 राशियों पर इनका प्रभाव रहेगा, इसमें सबसे पहले नंबर पर मेष राशि आती है। तो पहले तो प्रणाम स्वीकार करिए। हमारे यूट्यूब से, फेसबुक से, इंस्टाग्राम से जुड़े रहने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद, व आभार प्रकट करता हूं। दोस्तों आइए शुरुआत करते हैं और सबसे पहले मेष का भविष्यफल जानते हैं। जितने भी जातक अभी मुझे फिलहाल मेष के सुन रहे हैं, आपसे मैं ये कहना चाहता हूं कि आपके स्वयं राशि के अंदर ही सूर्यदेव उच्च के हो जाएंगे और सूर्यदेव का आपकी राशि में उच्च होना ये एक पॉजिटिव साइन है, लाभदायक साइन है और ये बुद्धि के उन्नति के स्वामी हो जाएंगे, यानी कि पंचम के स्वामी होकर के यहाँ शरीर पर उच्च होंगे।
तो आपको विशेष ध्यान बरतना होगा 20 से और 28 अप्रैल के दौरान। ये समय आपको थोड़ा सा प्यार से, प्रेम से निकालना है, ये मैं आपसे कहना चाहूँगा। उसके बाद आगे की जो ग्रह स्थिति रहेगी वो तो ठीक है। शरीर के ऊपर बैठना, शरीर के ऊपर सूर्य का बैठना राहु के साथ में शारीरिक रूप से पीड़ा का एक योग बनेगा 20 से और 28 अप्रैल के अंतराल में। इसके अलावा ठीक है, ध्यान एकाग्रता थोड़ी भंग जरूर होगी, पढ़ाई लिखाई में उतना मन नहीं लग पाएगा, पर उच्च प्रतिष्ठित लोगों से आपको सहयोग प्राप्त होगा। वृषभ राशि वालों, आपकी जो ग्रह स्थिति रहेगी उसके अनुसार मैं ये कहना चाहूँगा कि आप इस चार्ट में देख सकते हैं, जहां ये 5 नंबर लिखा है, इसका स्वामी सूर्य बनता है और इधर खर्च के घर में आएगा। आपके अनायास व्यर्थ के खर्चे बढ़ जाएंगे और काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाएंगे, इसलिए आपको योजना बना के धन खर्च करने की सलाह मैं देना चाहूँगा। योजनाबद्ध तरीके से चलने की मैं सलाह आपको यहाँ दूंगा। आपको थोड़ा संभलना है, गलत संगति से भी दूर रहना है। अब आपसे बात करेंगे नेक्स्ट राशि के विषय में, जो कि मीन मिथुन रहेगी। मिथुन वालों, आपके लिए जो ग्रह योग बनेंगे वो इस प्रकार के हैं, कुछ जैसे मिले जुले से मित्रगण, सगे संबंधी, खास लोग, भाई बहन, छोटे भाई बहन, इनके माध्यम से कोई हानि पहुंच सकती है, या बड़े भाई बहनों के साथ में आपका कोई वैचारिक रूप से मतभेद बन सकता है, ऐसा आपकी Kundli कहती है। इस बात का आपको विशेष ध्यान रखना होगा और 20 से और 28 तारीख के बीच में कुछ ज़्यादा ही रखना होगा। इसके अलावा विदेशों से संबंधित कोई कार्य आपका सिद्ध हो सकता है, ऐसे योग दिखाई दे रहे हैं। कर्क राशि की जो ग्रह स्थिति रहेगी उसके अनुसार मैं यही कह सकता हूं आपसे कि धन के स्वामी होकर कर्म भाव पर बैठे हैं, मेहनत परिश्रम से पैसा आएगा। इस बार आपको जो भी पैसा आएगा वो आएगा मेहनत परिश्रम से काफ़ी, यानी कि आपकी तपस्या बहुत बढ़ेगी, उसके बाद आपको फल प्राप्त होगा, ऐसा आपकी पत्री कहती है, ये मैं आपसे कहूँगा। दोस्तों, पारिवारिक अशांति भी बनेगी, इसलिए उस बात का भी ध्यान रखते हुए आगे आपको चलना चाहिए। नेक्स्ट आपसे बात करना चाहूँगा सिंह राशि के विषय में। आपकी जो ग्रह स्थिति रहेगी उसके अनुसार भाग्य उन्नति के अवसर मिलेंगे, परंतु पिता के स्वास्थ्य पर इसका नकारात्मक प्रभाव पड़ेगा। उनका विशेष ध्यान रखना यदि वो हार्ट से रिलेटेड बीमारी से जूझ रहे हैं, और स्वयं आपको अपनी बैक पेन से, कमर से रिलेटेड बीमारी का ध्यान रखना होगा, क्योंकि यह सूर्य राहु का दोष, ये गुरु राहु का चंडाल दोष आपके यहाँ बनेगा मेष राशि में, यानी कि भाग्य स्थान पर। तो ऐसे में पिता के लिए और इनके लिए ठीक नहीं है। 20 से और 28 तारीख के बीच में भाग्य की कोई हानि हो सकती है, इसलिए इस, इस दौरान कोई भी विशेष कार्य करने से आपको बचना चाहिए। बात करूंगा कन्या राशि की। आपकी जो ग्रह स्थिति रहेगी उसमें आपके खर्चे बहुत ज़्यादा अधिक हो जाएंगे इस महीने में, काफ़ी होने के योग दिखाई देते हैं और स्वास्थ्य पीड़ादायक परिस्थितियां बनती हुई नजर आ रही हैं।
तुला राशि वालों, आपकी जो ग्रह स्थिति रहेगी उसके अनुसार दाम्पत्य जीवन पर इसका बुरा बुरा प्रभाव पड़ेगा और विशेष रूप से 20 से लेकर के और 30 अप्रैल तक ये टाइम आपको थोड़ा ध्यान से केयरफुली निकालना है और साथ में लाभ में आपके कुछ कमी देखने को मिलेगी। परिवर्तन के साथ लाभ प्राप्त होगा या फिर आपको 1 मई से लाभ होना शुरू होगा। व्यापार के अंदर इन 10 दिनों में उथल पुथल बनी रहेगी। बात करें वृश्चिक राशि की तो ये कहा जा सकता है कि आपके जो ग्रह गोचर रहेंगे उसमें आपके लिए भी स्वास्थ्य पीड़ादायक परिस्थितियां रहेंगी। टॉप लेवल के शत्रु आपके बन सकते हैं, बड़ी दुश्मनियां बन सकती हैं, पुलिस केस मुकदमा इत्यादि में कुछ उलझ सकते हैं, कर्जदार आपको परेशान करेंगे। ऐसी जो परेशानियां हैं वो आपके जीवन में देखने को मिलेंगी। आपकी कर्म की गति, अगर आप सरकारी नौकरी में हैं तो थोड़ा सा विशेष सावधानी के साथ आपको समय को निकालना चाहिए, ये मैं आपको कहना चाहूँगा। धनु वालों, आपकी जो ग्रह स्थिति रहेगी उसके अनुसार ये कह सकते हैं कि देखिए, जो बुद्धि उन्नति का घर है, यहाँ पर सूर्य उच्च के हो रहे हैं, तो कोई उच्च का पैसा आना, ऐसा एक योग आपकी पत्रिका में बन रहा है। बड़े संसाधनों से आना, ऐसा योग एक आपकी पत्रिका में दिखाई दे रहा है। तो अच्छी बात है, अगर पैसा आए तो पैसा तो हर कोई चाहता है। पर जो मैंने बोला कि 20 से और थोड़ा 30 तारीख तक ध्यान रखना, 1 मई के, के बाद में परिस्थितियां कुछ और ज़्यादा फेवरेबल हो जाएंगी। बाकी धन के लिए अच्छा है क्योंकि कर्मेश बुध आपके पंचम भाव में रहेगा, साथ में आपके दाम्पत्य जीवन का स्वामी बुध वो भी रहेगा आपके पंचम भाव में। तो यहाँ लव लाइफ जो है वो भी आपकी ठीक होगी, ऐसा Kundli कहती है। मकर राशि की यदि बात करें तो ये कहा जा सकता है कि आपका जो ग्रह गोचर है उसमें अष्टमेश होकर चतुर्थ भाव पर आएंगे तो बड़े प्रॉपर्टी से रिलेटेड जो कार्य हैं वो आपको करने से बचना चाहिए। ये मैं आपको विशेष रूप से कहना चाहता हूँ। इस बात को आप थोड़ा सा ध्यान में भी रखिएगा क्योंकि ग्रह स्थिति कुछ इस प्रकार की दिखाई पड़ रही है। कुंभ राशि वालों, आपकी जो ग्रह स्थिति रहेगी उसमें आपको छोटे भाई बहनों से कोई धोखा मिल सकता है, सगे संबंधियों से धोखा मिल सकता है। दाम्पत्य जीवन में कलह कलेश 10 दिनों में ज़्यादा बढ़ सकता है, 20 से और 30 तारीख के बीच में। तो ये जो अभी मैं आपको फल बता रहा हूँ कुंभ राशि का है, जिसमें आपके सप्तम के स्वामी होकर के तीसरे स्थान में सूर्य, राहु और बुध की और गुरु की युति बनेगी। तो ऐसी स्थिति में दाम्पत्य जीवन पर इसका विशेष नकारात्मक प्रभाव देखने को मिलेगा। इसलिए कुंभ को भी थोड़ा सा यहाँ पर हिदायत ही मैं देना चाहता हूँ। नेक्स्ट नंबर पर हम बात करेंगे आपसे मीन राशि के विषय में। दोस्तों, आपकी जो ग्रह स्थिति रहेगी उसके अनुसार धन भाव पर सूर्य, राहु, बुध और गुरु का प्रभाव रहेगा। ऐसी स्थिति में आर्थिक रूप से कुछ सहयोग जरूर मिलेगा, पर पारिवारिक कलह यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा बनती हुई नज़र आ रही है। थोड़ा ध्यान रखिए, थोड़ा सा सतर्क भी रहिए, ये मैं आपसे कहना चाहता हूँ। ये है सूर्य का फल। अगर आप Kundli दिखवाना चाहते हैं, बनवाना चाहते हैं, पूजा पाठ या व्रत लेना चाहते हैं तो संपर्क कर सकते हैं। नमस्कार, धन्यवाद।